आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जब भी आप Z Archer application open करते हैं और यहाँ पर आप फोल्डर में जाते हैं डेटा फोल्डर में तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसी यहाँ पर notification आती है तो यह क्या होता है इसे कैसे fix करना है बताऊंगा तो इस वीडियो को दियान से लिएगा और last end तक दिएगा अगर आप स्किप करेंगे विडिया एक बढ़ेंगे तो आपको बिल्गुल समझ नहीं आएगा तो यहाँ पर गाईस अगर आप यहाँ पर कोई तो ऐसा फोल्डर जो के बहुत ही private है और यहाँ पर बहुत ही sensitive folder है जैसे के android का होता है data का होता है तो अब आप इसके अंदर जाएंगे तब ही आपको ऐसा बाता आएगा guys यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ऐसा बोलेगा for write data to phone android data you must choose a path to its folder ऐसा आपको वो लेगा तो जैसे आप इसके पर ok को पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको path पूछेगा इसके बाद आपको guys यहाँ पर use this folder कर लेना है और olive कर लेना है guys जिससे आप यहाँ पर android के जैसे click करेंगे तो आप पहुँच जाएंगे अंदर तो ऐस करके आप fix कर सकते हैं easily तो आप यहाँ पर android के folder में जाकर अगब कोई भी आप OBD data वगरा आप copy करना चाते हैं या फिर paste करना चाते हैं तो आप इससे कर लेना है जिसे guys आपकी जो problem है वो solve जाएगी यहाँ पर आप देख सकते है data जैसे ही जाओंगा तो यहाँ पर पूरे folder सबको दिख जाएंगे तो उमीद करता हूंगा आपको समझाया होगा अगर वीडिये चलागा तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना तो लिए thank you very much